मामने की जांच सब्डिविजन मजिस्ट्रेट ने शुरू कर दी है, महिला अभी भाई के घर पर है लखना आक्षा एकमार और भूमी पैडनिकर की फिल्म टॉयल्ट एक प्रेम कत्था की कहानी से मिलती जिलती एक खबर उत्तर प्रदेश के संभल जिले में सामने आई है। पताया जा रहा है कि इस बीच ससुराल जनोंने कई बार उसको मनाने की कोशिश की है लेकिन उसने कहा है कि जब तक शौचालय नहीं बन जाएगा वह वापस नहीं आएगी। पीएम मोदी ने किया एक हफते में 8.5 लाक शौचालय बनने का दावा जानिये क्या है हकीकत खटना के सामने आने के बाद सब डिविजनल मजिस्ट्रेट ने कहा है कि मामले की जाच की जा रही है जो भी उचित होगा कदम उठाया जाएगा। गौर तलब है कि मोदी सरकार की और से स्वच भारत मिशन के तहट खुले में श्रौच न करने के लिए भी लोगों को जागुर्प किया जा रहा है। इसका असर भी अब धीरे-धीरे समाज में दिख रहा है। कई लोगों ने अपने घरों में शौचाले बंगवाए हैं और गरीब परिवारों को सरकार की और से भी मदद की जा रही है। विडियो, बीजेपी सांसद ने खुद साफ किया शौचाले इसी मुद्दे पर टॉयल्ट एक प्रेम कथा, फिल्म भी बन चुकी है। जिसमें फिल्म की नाईका भी अपने ससुराल को छोड़ कर चली जाती है क्यूंकि वहाँ पर शौचाले नहीं था। इस फिल्म को काफी तारीफ भी मिली थी। दी न्यूज से जुड़े अन्य अपडेट लगातार हासल करने के लिए हमें फेस्बुक और गूगल प्लास पर जॉइन करें। ट्विटर पर फॉलो करें।